हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल The study scan में। आज की वीडियो हम physics की लेके आए हैं क्योंकि बहुत टाइम हो गया physics का कुछ भी नहीं पढ़ा, तो चलिए आज physics का थोड़ा सा जान लेते हैं। physics में आज की वीडियो हमारी रहने वाली है Newton's third law of motion and gravitation. Gravitation देखिए, मैं बात करूं न्यूटन्स की, तो यही आपके वो शख्स हैं, यानी यही वो इंसान है जिसने सबसे पहले ग्रेविटी का कंसेप्ट दिया था, यानी ग्रेविटी के बारे में सबसे पहले जो बताया था वो आपका न्यूटन ने ही बताया था। इन्होंने ही बताया था कि जब, जैसे कि इनके बारे में एक कहानी भी कही जाती है कि भाई एक दिन ये पेड़ के पास में बैठे हुए थे, सेब के पेड़ के नीचे, ऊपर से सेब गिरा, तो इन्होंने उस चीज को देखा, ऑब्जर्व किया, एग्जामिन किया कि आखिर ऐसी क्या वजह थी जो सेब पेड़ से टूटने के बाद नीचे ही गिरा, वो ऊपर क्यों नहीं चला गया या वहीं हवा में क्यों नहीं रह गया। तो उन्होंने ही क्या किया था, ये सबसे पहले जो gravitational force था, ग्रेविटेशनल यानी आपका गुरुत्वाकर्षण बल, उस गुरुत्वाकर्षण बल का जो सबसे पहले कंसेप्ट दिया था वो आपका न्यूटन ने ही दिया था। इसके बाद न्यूटन ने मोशन से रिलेटेड यानी आपकी गति के तीन नियम दिए थे, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं तीसरे नियम की, और उस तीसरे नियम का क्या कनेक्शन है यानी क्या लिंक है आपका gravitational force के संग, यानी कि Gravitation के संग, तो आज की वीडियो हम उसी पे करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले। तो देखिए, जैसा कि न्यूटन का आपका Third Law था, यानी कि आपका Third Law, वो Third Law ये था हमारा कि every action, every action has its opposite, opposite and equal, equal reaction. उन्होंने बताया कि दुनिया में कोई भी आप काम कीजिए, यानी कोई भी आप क्रिया कीजिए, एक्शन यानी कि आपका कोई भी क्रिया, कोई भी क्रिया कीजिए, तो उसके क्रिया के बदले में यानी उस क्रिया के परिणाम स्वरूप होने वाली जो रिएक्शन होती है, यानी कि आपकी क्या प्रतिक्रिया होती है, वो हमेशा मात्रा में कैसी होती है, इक्वल होती है, लेकिन कैसी होती है, अपोजिट डायरेक्शन में होती है। यानी कि अपोजिट किसके लिए होती है, आपका डायरेक्शन के लिए होती है। जैसे कि एक सिंपल सी बात कही जाए क्या कि हम अपने पंच को यानी हाथ को दीवार पे मारते हैं, ठीक है, दीवार पे मारते हैं, तो जितने न्यूटन का force मसल्स ने यानी मस्कुलर पावर ने लगाया वॉल के ऊपर, वॉल भी उतना ही force रिवर्स यानी वापस करके लगाती है किसके ऊपर, दीवार के ऊपर। ये रही आपकी वॉल, यहां से लगाया जाने वाला 5 न्यूटन का force है ये इस तरीके से, तो जो वॉल लगाएगी वो भी आपका कितना होगा, 5 न्यूटन का force होगा। लेकिन ये होता कैसे है, आपका अपोजिट डायरेक्शन में होता है। अब देखिए इसी चीज का जो रिलेशन था Gravitation के संग, वो क्या था, Gravitation के संग एक्चुअली इसका रिलेशन ये था कि जब उन्होंने ये बात बोल दी थी कि भाई हर एक्शन के लिए इक्वल और अपोजिट डायरेक्शन में एक रिएक्शन होती है, तो क्वेश्चंस निकल के आए, क्वेश्चन सामने ये आया कि क्या ऐसा होता है, यानी कि ये जो अगर चीज है अगर ये सही होती है तो क्या ये पॉसिबल है कि हम पृथ्वी के ऊपर एक पत्थर फेंकें, हमने पृथ्वी के ऊपर कोई स्टोन फेंका तो जब पृथ्वी उसको अपनी तरफ खींचती है तो क्या स्टोन भी उसे अपनी तरफ खींचता होगा? यानी कि जो आपकी अर्थ है जब वो स्टोन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है तो क्या स्टोन भी अर्थ को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता होगा, और क्या फिर पृथ्वी अपनी जगह से हिलकर उसकी तरफ जाती होगी? तो इसी का सॉल्यूशन लेके आज हम आए हैं क्या। तो देखिए, सबसे पहले जब Gravitation की बात हुई तो Gravitation के लिए ये आपकी थी क्या, अर्थ, ठीक है, अर्थ। अब अर्थ का जो मास था, अर्थ का कुछ मास, ठीक है, उसके ऊपर ये रहा आपका कोई स्टोन। इस तरीके से हुआ क्या कि जब स्टोन को अर्थ के ऊपर यानी उसके gravitational force की लेयर्स के अंदर रखा गया तो अर्थ ने, अर्थ के सेंटर से एक फोर्स लगा, ग्रेविटेशन फोर्स, उसने इस स्टोन को बहुत तेजी से क्या करा, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया, अपनी तरफ खींच लिया। According to the third law of Newton, Newton के थर्ड लॉ के हिसाब से इस, इस स्टोन ने भी अर्थ पे इक्वल फोर्स लगाया, यानी कि उसने भी अर्थ को क्या किया, वापस, स्टोन ने भी अर्थ को वापस अपनी तरफ खींचने की कोशिश की। तो देखिए, इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी और सिंपल सी चीज बताता हूं, सिंपल सा एग्जांपल लेके बताता हूं, आप उस चीज को क्लियरली एग्जामिन कर पाएंगे, देख पाएंगे, समझ पाएंगे। एक्चुअल में होता क्या है समझिएगा। मान लीजिए मैंने क्या किया कि 5 न्यूटन का फोर्स एक साइकिल पे लगाया, ठीक है, 5 न्यूटन का फोर्स एक साइकिल पे लगाया, चाहे उसे आगे बढ़ाने के लिए चाहे उसे उठाने के लिए। तो मैंने देखा कि भाई 5 न्यूटन फोर्स से मैं साइकिल को उठा सकता हूं, ठीक है, साइकिल की जो मूवमेंट होगी वो क्लियर विजिबल होगी, यानी उस चीज को हम क्लियरली देख सकते हैं कि भाई साइकिल ने अपनी पोजीशन चेंज किया और उसे हम अपनी, अ, नॉर्मल आइज से देख सकते हैं, ओके। लेकिन अगर वही फोर्स, उतना ही फोर्स हम साइकिल की जगह बस पे लगा दें या मान लीजिए ट्रेन पे लगा दें, तो ना तो ट्रेन आगे खिसक पाएगी, ना ही अब बस को और ट्रेन को ऊपर की तरफ लिफ्ट कर पाएंगे, उठा पाएंगे। यानी कि फोर्स तो लगा था, फोर्स तो लगा था, फोर्स वर्क भी कर रहा था, लेकिन उसके बाद जो मूवमेंट हो पाई थी वो इतनी ज्यादा छोटी थी, इतनी ज्यादा छोटी थी कि जिसको आप नॉर्मल आईज से एग्जामिन या डिटेक्ट नहीं कर सकते। वही हाल था यहां पे कि जब इस बड़े मास ने, यानी कि इस बड़े चीज ने, बड़ी ऑब्जेक्ट ने इस स्टोन को खींचा और मान लीजिए इसने कोई भी फोर्स एक्स लगा दिया, चाहे आप मान लीजिए कि 2 न्यूटन का फोर्स लगा दिया, ठीक है, तो 2 न्यूटन का फोर्स इसके छोटे से मास में, इसके छोटे से मास में कैसा हो गया, उसको इफेक्ट करता है, यानी मास पे जैसे फोर्स रिलेट करता है उसके अकॉर्डिंग, यानी, अ, जो आपका मास पे फोर्स डिपेंड करता है उसके अकॉर्डिंग ये जो मास था ठीक है, वो छोटा सा था, उस पर लगने वाला जो force था वो उस छोटे से मास के लिए बड़ी वैल्यू रखता है, वो बड़ी वैल्यू रखता है। जब वो बड़ी वैल्यू रखता है तो उस स्टोन की जो मूवमेंट थी, यानी सिंपल आप ये समझ लीजिए कि ये है वो स्टोन मार्कर, इसको छोड़ा तो इसकी मूवमेंट क्लियर हमें दिखाई पड़ती है। लेकिन जब यही चीज इसके रिगार्डिंग यानी अर्थ के रिगार्डिंग दी गई, अर्थ के रिगार्डिंग दी गई तो अर्थ का मास था बहुत ज्यादा, in comparison of stone earth का मास था बहुत ज्यादा, उस पे लगने वाला जो टू न्यूटन का force था वो बहुत और बहुत और बहुत ज्यादा छोटा था, यानी एक्सट्रीमली स्मॉल था। जब वो इसमें इस मास के लिए आपका क्या हो गया, एक्सट्रीमली स्मॉल हो गया, यानी बहुत ज्यादा छोटा हो गया, तो उस केस में उस मास का इस पर कोई भी डायरेक्ट आपका जो इफेक्ट था वो दिखाई नहीं पड़ा। यानी कि इसने मूवमेंट की, अर्थ ने मूवमेंट की, लेकिन वो मूवमेंट इतनी ज्यादा छोटी थी, इतनी ज्यादा स्मॉल थी कि उस मूवमेंट को हम डायरेक्ट किसी भी तरीके से क्या नहीं कर सकते, देख नहीं सकते। यानी कि उस लॉ के अकॉर्डिंग लॉ का कंसेप्ट सही था, मूवमेंट सही था, लेकिन वो मूवमेंट इतना ज्यादा छोटा था, इतना ज्यादा छोटा था जिसको क्या नहीं किया जा सकता था, क्लियरली समझा या देखा नहीं जा सकता था। सिंपल सी बात है, एक सिंपल से एग्जांपल से ही समझ लें कि अगर मैं क्या करता हूं, मैं इस बोर्ड को फिंगर से इस तरीके से इस पे क्या करता हूं, force लगाता हूं, तो इसका हिलता हुआ दिखेगा, क्योंकि भाई इसका मास कम है, इसका मास कम है तो ये चीज कैसी होगी, इजिली हिलती हुई, मूव करती हुई दिखेगी। अगर यही चीज मान लीजिए मैं वॉल पे कर दूं, ठीक है, दीवार पे करता हूं कि दीवार पे मैं क्या करता हूं, इसको उतना ही force देके आगे पुश करने की कोशिश करता हूं, तो उसका मूवमेंट नहीं हो पाता, क्योंकि जब इसका मास छोटा सा था तो दी जाने वाली जो पावर थी बटने के बाद, यानी इसकी सरफेस पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होने के बाद एक पॉइंट पे अपना छोटी सी वैल्यू रखती है, इंपैक्ट शो हो जाता है। लेकिन जब इतनी बड़ी सरफेस पे वो force डिस्ट्रीब्यूट होता है तो उस पॉइंट पे वो बहुत छोटा यानी ना के बराबर होता है। जब वो ना के बराबर होता है तो उस पर उसका कोई भी असर, यानी बड़ी सरफेस पे उसका कोई भी असर नहीं दिखाई पड़ेगा। इसी वजह से, अर्थ की वजह से वो स्टोन तो मूव करता हुआ क्लियरली विजिबल होता है, लेकिन उस स्टोन की वजह से अर्थ मूव करती हुई क्लियरली विजिबल नहीं होती। ये था आज का हमारा न्यूटन्स का थर्ड लॉ और Gravitation का आपस में रिलेशन। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। चलिए चलते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए पॉइंट के नए कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।